नमस्कार, मैं सिंगापूर से डॉक्टर आशुतोष बोल रहा हूँ कोरोन अब हमारे साथ रहेगा ये बात तो अपन सब लोग समझ गए अब कोरोना के साथ जिया कैसे जाए बिना डरे उसी क्योपरम चर्चा करते हैं सबसे पहले आपको ये समझना है कि ये वाइरस जो है वो नाक और मूँ के द्वारा ही शरीर में प्रविश लेता है तो मास्क पैनना बहुत ज़रूरी है मास्क ऐसा खरीदिये जिसके उपर एक बिजिकली ऐल्यूमिनियम की छोटी सी पट्टी हो कि हमारे नाक अलग-अलग हैं किसी का खड़ा नाक है किसी का चप्टा नाक है तो उपर से भी हवा जा सकती है इसलिए वो एल्यूमिनियम की पट्टी को हम दबा देते हैं नाक के उपर और वो मास्क बिजिकली नाक का शेप ले लेता है ताकि उपर से हवा नहीं जाती डिस्पोजिबल मास्क यूज करना चाहिए ताकि शाम को उसे फैक दिया जाए तीसरे नंबर में सेनेटाइजर एक बोटल जेब में रखनी चीए ताकि जाने अंजाने में हम कभी भी गल्ट चीज को टच कर जाएं तो हर दो गंटे में अगर हम नियम पूर्वक अपने हाथों को एलबो तक क्योंकि हमारे हाथ खुले होते हैं तो हाथ और एल्बो तक अगर हम हाथ को सेनिटाइज करते हैं तो कोई भी घबराने की ज़रूत नहीं है आपको एक चीज और समझनी है कि जब सभी लोग मास पैर के घूम रहे हैं तो अगर जाने अंजाने में क्योंकि आप समझ लो कि बहुत ज़्यादा कोरोना नहीं है हमारी बस्ती इतनी बड़ी है कि आप किसी कोरोना वाले व्यक्ति से टकरा जाएंगे ऐसी संभावना बहुत कम रहने वाली है तो इसका मतलब यह हुआ कि आपको सिर्फ एक सोशल डिस्टेंसिंग मेंटिन करना है गलती से किसी के नस्दिक भी आ गए तो उससे डरना नहीं है क्योंकि आप दोनोंने मास पहरावा है तो दोनोंने मास पहरा है तो अगर एक आदमी रोगी है तो रोग फैलने की संभावना फिर भी 20 प्रतिशत जैसे ही रहती है ठीक है अब सोशल डिस्टेंसिंग मास पहन लिया और हाथ को सेनिटाइस कर लिया तो आप अगर रेट जोन में भी है तो भी आपको कोई चिंता करने की ज़रुत नहीं है क्योंकि ये क्या है कि डर लोगों को ज़्यादा सता रहा है रियल में रोग इतना सताता नहीं है और न करे ना रहा है अगर रोग लग भी गया तो ये समझो कि सिंगापूर में 15,000 इंडियन वरकर को रोग लगा एक भी सीरियस नहीं हुआ है तो आप इसे जैसे मलेरिया के सीजन में मलेरिया होता है डेंग्यू के सीजन में कई लोगों को डेंग्यू भी हो जाता है तो हम उसके अंदर लड़ाई लड़के बाहर निकल जाते हैं ऐसे निकल जाएंगे तो इस खौफ को सर में से निकाल देना है लेकिन हां क्योंकि यह contagious मतब जल्दी फैलने वाला रोग है इसलिए हमें social distancing और mask को पहनने की आदत को रखना होगा अब next बात आती है कि immunity कैसे बढ़ाई जाए वो भी simple है आप अपने परिवार में जो आपकी मा या basically wife हैं उनको कहिए कि पूरे परिवार के लिए रात को सोने से पहले आधा लिटर दूद बना के और उसके अंदर एक डेट चम्मच हल्दी डाल के उसको उबाल दें और सब को basically आधा आधा का पीने को बोले सोने से पहले ठीक है उसके अलावा basically सुबह उठें तब एक जग निम्बू पानी का नवसे के पानी का बना दिया जाए और जो घर की जो में लेडी है वो एक कमपल सरी रूप से देखें कि जो भी basically बिस्तर से या बेडरूम से बाहर आता है वो एक गलास पानी पी के आगे बढ़ें तो जब तक अपन इस चीज को मेंटेन करेंगे के सुबह निम्बू का पानी गरम पानी के साथ और शाम को हल्दी वाला दूद तो हमारी युमिनिटी सही रहेगी ठीक है अब आप देखो actually हर बड़े बदलाव के लिए एक हाथसा जरूरी है ठीक है तो आपने देखा होगा कि इंडिया में लोगों ने कभी भी quality lifestyle की तरफ ध्यान नहीं दिया तो अब समय आ गया है कि कुद्रत हमें force करेगी के neat and clean रो कारण बिना लोगों को मिलो मत कारण बिना ये पाटिया ना करो कारण बिना होटल का कचरा खाना ना खाओ ठीक है तो ये एक समय ऐसा आ रहा है कि अगर आप मूंग चने की दाल और रोटी या मूंग चने का दाल और चावल दो दफे खाते हो और सुबहें खलका सा दूद के साथ इवन ब्रेड का भी breakfast करते हो तो आपके शरीर को सब कुछ मिल जाएगा आपको कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि ये समय कोई lifetime रहने वाला अगर अगर तीन महिने या दो महिने दाल चावल या दाल रोटी खाके स्पेशली मूंग चने की दाल जिसमें सारे ओस्टिक आहार आजाते हैं तो क्या फरक पड़ने वाला है कुछ भी फरक निपड़ने वाला तो इस तरह लाइफ को positively manage कीजिए और काम धंदे पर लग जा एक हुँ कूछ लोग ठपड से सिखेंगे कुछ लोग बीमार होके सिखेंगे पर इस हाद्से से गुजरना जरूरी है क्योंकि अगर हाद्सा नहीं होगार हाद्से में से गुजरेंगे नहीं तो हम जो कोरोना के बाद वाला जो नया जीवन है उस तक पहुचेंगे नहीं तो उस जीवन पे पहुचने के लिए इस हाथसे से इस हाथसे को पोस्पोन नहीं करना है इस हाथसे से गुजरना जरूरी है तो इस हाथसे से गुजरेंगे और इसी तरह हम बेसिकली एक होके इन सारे नियोमों का पालन करेंगे and we can be safe safety के बारे में कोई भी चिंता मत करो कोई भी प्रकार की रूमर में बिलीव मत करो विज्ञानिक रूप से जो भी बताया गया है कुरोना के बारे में उसका ख्याल रखो तो किसा ख़तम हो गया आप देखो अब भारत में डेंग्यू के सीजन में हम क्या करते हैं चाइनीज रैकेट मच्छर मारने वाला अलग-अलग प्रकार के मॉस्किटो रैपलेंट सब लेके ही बैठते हैं जैसे ही मेलेरे का सीजन आता है तो मच्छर से बचने की कोशिश करते हैं बरसात का सीजन आता है तो हम बार का खाना कम कर देते हैं ताकि बीमार ना पड़ जाए बरसात की सीजन में अब देखो कोई पानी पूरी खाने जल्दी कोई जाएगा नहीं पड़ालिका इंसान तो सिंपल लॉजिक है कि जिस समय पे जिस रोग का चलन है उसके अनुसार भूक से डरने की जरूत नहीं है जैहिन